हेलो एवरीवन, कैसे हैं? तो आप सभी के एग्ज़ाम चल रहे हैं, होपफुली आपने टेन ईयर ले लिया होगा। पढ़ने का तरीका मैंने बताया था कि टेन ईयर आपको लेना पड़ेगा। तो मैं सिंपल सी बात करूं, सबसे पहले तो corporate account का पेपर sol वाले बच्चों का तो पोस्टपोन्ड हो गया, उनके लिए तो फिर मैं अलग से बनाऊंगा। जिनका अभी एग्ज़ाम है, आ, पहला पेपर कॉर्पोरेट का ही है, रेगुलर का और एनसी वेब का, bcom ऑनर्स हो, प्रोग्राम हो, रेगुलर के बच्चे। तो आपके पास बुक की बात करें तो बुक हम जो रिकमेंडेशन करते हैं that is J R Monga. हालांकि मैं ये नहीं कह रहा जो आपके पास बुक है वो बेकार है, ज़्यादा से ज़्यादा जो मैंने क्वेश्चंस को सेलेक्ट करके करवाए वो जे आर मोंगा से। इसके अलावा भी बहुत सारे राइटर के बुक हैं, बी के गोयल भी हैं जो कि बहुत अच्छे राइटर हैं और सारे राइटर अच्छे हैं ऐसे। प्लस आपको इसके साथ एक दवाई लेनी है, दैट इज टेन ईयर। आप मान के चलो एक तरीके से दवाई का काम करने वाला है टेन ईयर। टेन ईयर आपको शिवदास का लेना है। ये कोई प्रमोशनल नहीं है, ना कोई पेड होता है, सभी बच्चे पढ़ रहे हैं, आप धीरे धीरे समझ जाएंगे। तीसरे semester में मैं आपके साथ आऊँगा एफएम के अंदर, जिसके नोट्स बनाए जा रहे हैं आपके बहुत ज़बरदस्त तरीके से। तो अभी मेरे पास एफएम का टेन ईयर यहाँ अवेलेबल है नहीं, नहीं तो मैं दिखाता उस पर कितना काम चल रहा है। और उसके अंदर तो आपको कुछ नहीं सोचना पड़ेगा। तीसरे semester में तो बोलूँ तो आपका एक क्वेश्चन एग्जाम में छूट जाए ऐसा हो ही नहीं सकता एफएम के अंदर। आपको अगर ये लेना है टेन ईयर तो कहाँ से मिलेगा, मैं नंबर लिख देता हूँ। आ, ये टेन ईयर जो आपको बिल्कुल लेना ही लेना है, मैं नंबर लिख देता हूँ सेवन जीरो। और भाई जो semester जिनका sol वाले हैं वो बच्चे वीडियो देख रहे हैं तो वो भी टेन ईयर तो जरूर खरीद लें। जिनके नियर बाय बुक शॉप है वहां पे जाना है, शिवदास का टेन ईयर दे दो, मिल जाएगा। जिसके आसपास बुक शॉप नहीं है, सारे सब्जेक्ट्स के होते हैं, ऐसा नहीं मैंने एक दिखाया तो एक के होते हैं, सारे सब्जेक्ट्स से मिल जाते हैं आपको। और जिनके पास बुक नहीं है, नियर बाय बुक स्टोर नहीं है, ऑनलाइन इस नंबर पे ऑर्डर कर सकते हो। समय है दस से लेके आपको छः बजे तक, विद इन अ वन डे आपको डिलीवर्ड हो जाता है। मंडे आप इस काम को कर सकते हो। सर बात रही सर corporate account कैसे पढ़ना है, पेपर का कुछ डिजाइन पता चला क्या, कुछ समझ में आया कि कैसे पढ़ना है? तो मैं कुछ चैप्टर इंपॉर्टेंट बताने जा रहा हूं जिसको पढ़ना ही पढ़ना है, दैट इज फाइनल अकाउंट, जिसको नहीं छोड़ना। इसमें से क्वेश्चन पक्के पक्के आएंगे। नंबर दो, दैट इज आपका कैश फ्लो स्टेटमेंट और इसके साथ साथ रेशो, बिल्कुल भी नहीं छोड़ना इन चैप्टर को। इन दोनों में से आपके अठारह नंबर के क्वेश्चंस बनेंगे। मैं अब आपको चैप्टर के ऑप्शंस भी बता दे रहा हूं कि कैसे कैसे बनने वाला है आपका पेपर, कैसे डिजाइन होने वाला है, पढ़ना आपको है बस। देखो लेंदी तो है नो डाउट। तीसरा आपको कौन सा चैप्टर नहीं छोड़ना है, दैट इज रिकंस्ट्रक्शन और एमलगमेशन। इन दोनों में से ऑप्शन बनेंगे आपके, अठारह नंबर के क्वेश्चन आएंगे। अब कौन सा चैप्टर पहले करना है वो भी मैं बता दूंगा। इसके बाद आपका वैल्यूएशन, शेयर और गुडविल और वैल्यू एडिट, इन चैप्टर, क्योंकि 10 से 12 दिन बचे हैं, जिनका एसओएल वाले बच्चे हैं तो उसके लिए भी मैं बताऊंगा, इसको नहीं छोड़ना, इसमें से भी 19 नंबर का बनेगा। तो कितने क्वेश्चन हो गए, 1 2 3, और इसके बाद एक चैप्टर आता है आपका थ्योरी का, that is corporate social responsibility कह लो या फिर सी एस आर लिख देते हैं, एनुअल रिपोर्ट वगैरह। लास्ट यूनिट है आपका थ्योरी का है, इसको भी नहीं छोड़ना। इसमें से आपके 19 का तो नहीं कहता, हाँ 19 का यूनिट कहा गया, लेकिन मुझे 10 नंबर का फिजुअल लगता है, इसमें से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये पूरा का पूरा एक मॉडल होता है। इसके साथ साथ कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स पे पूछे जाएंगे, जैसे कि आपके ए एस ट्वेंटी इंपॉर्टेंट है, ए एस आपका 19 और सॉरी 19 कह रहा हूँ, A S 17 segment reporting, ये कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, जिसमें से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के लिए मैं आपके लिए अलग से वीडियो लेके आऊंगा यूट्यूब पे, जिससे कि आपकी हेल्प हो पाए। सर इसके अंदर मेन तो आपने एक चैप्टर छोड़ दिया, बिल्कुल share capital, redemption of preference share, debenture, buyback, bonus, ये छोड़ दिया है मैंने। इसमें से आपके 19 नंबर के क्वेश्चन बनेंगे। तो कुछ ये पेपर का 18-19 एग्जाम का पैटर्न रहने वाला है। तो अब आपको कौन से चैप्टर्स कर लेने चाहिए और आसान है जिसको नहीं छोड़ना, क्योंकि मेन होता है सर सिलेक्शन के ये गाइड कर दो कि कौन कौन से चैप्टर हमें किस फॉर्मेट में कर लेना है, तो मैं अब आपको वो बता देता हूं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले आपको जो चैप्टर करना चाहिए नंबर 1 पे रिकंस्ट्रक्शन कर लेना चाहिए, नंबर 2 पे आपको करना चाहिए फाइनल अकाउंट कर लेना चाहिए, नंबर 3 पे आपको कैश फ्लो स्टेटमेंट कर लेना चाहिए, नंबर 4 पे आपको रेशो कर लेना चाहिए, ठीक है। नंबर 5 पे, सॉरी 4 पे तो रेशो को छोड़ दो आप, नंबर 5 पे आपको ये वाला यूनिट बहुत छोटा सा यूनिट है कर सकते हो, नंबर 6 पे ये रेशो कर सकते हो। कौन से चैप्टर मुश्किल है सर, ये यूनिट मैं आपको स्किप करने को बोल रहा हूं। इसके अंदर से अगर आप कोई यूनिट चूज भी कर सकते हैं, redemption of preference share capital कर लीजिए, बाय बैक कर लीजिए, बोनस कर लीजिए, और ये कुछ चैप्टर हैं जो कर सकते हैं। डिबेंचर वाला इशू और रिडम्पशन दोनों करेंगे तभी आपका फायदा है, अदरवाइज आपको बेनिफिट नहीं मिलने वाला है इसके अंदर। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा आपको पढ़ने का पैटर्न क्या होना चाहिए। 10 दिनों में आपको स्टडी करना है। मैं जानता हूं कि सिलेबस इतना लंबा है जिसके के बारे में आप भी जान रहे हो कि यार खत्म ही नहीं हो रहा है, यार कितने चैप्टर दे दिए। तो उसके अकॉर्डिंग बस आपके पास लास्ट ऑप्शन है कि 4 से 5 घंटे लगाइए और इन चैप्टर को करके जाइए, एटलीस्ट कि आप अच्छे नंबरों से पास हो जाएं। बस मेरा ये कहना है। यूट्यूब पे सारी की सारी वीडियो जा रही है। एक यूट्यूब पे मैंने डाल रखा है मैराथन जो लगभग 50 घंटे की है, उस पे लगभग लगभग बच्चे 90,000 बच्चे देख चुके हैं उस वीडियो को, 90,000 स्टूडेंट ने उस वीडियो को देख लिया अभी तक, तो वो भी है। उसके अंदर कुछ चैप्टर मिसिंग है जिसको कि मैं कोशिश कर रहा हूं कि इसको कोऑर्डिनेट कर लूं, लेकिन वो पुराना सिलेबस है, इस बात का भी ध्यान रखना है। बहुत सारे बच्चों के साथ मैंने डिस्कस किया तो बोला सर एक दो चीजें मिल जाएं तो बहुत अच्छा है। एक तो हमें लाइव क्लास मिल जाए, प्लस हमारे डाउट सॉल्व हो जाए, लाइव ना भी मिले कोई बात नहीं, डाउट सॉल्व हो जाए, और हमें एक गाइडेंस मिल जाए।
और एक हमें गाइडेंस मिल जाए। अगर ये सारी चीज़ें हो जाएं तो हम शायद ये 10 से 15 दिन के अंदर अपने सिलेबस को पूरा कंप्लीट कर सकते हैं। sol वाले जो बच्चे हैं वो तो भैया पहले यूनिट को छोड़ना नहीं है, शेयर कैपिटल वेयर कैपिटल सब कर लो, उनके लिए मैं अलग से वीडियो लेके आ जाऊंगा और अलग से मैं बता दूंगा सारी चीज़ें। तो ये चीज़ें हैं। तो मैं आपके लिए सिंपल बोलना चाहूँगा कि यूट्यूब पे ये बातें पॉसिबल नहीं हो सकती। बहुत बच्चों का था कि ये हो जाए, यूट्यूब पे ये चीज़ें बिल्कुल पॉसिबल नहीं हो सकती। डाउट सेशन कैसे लें, लाइव कैसे लें, तो वहाँ पे थोड़ा सा मेरे हाथ में चीज़ें नहीं है। हाँ, जिन बच्चों को लगता है कि उसे टिपिकली उनसे यूट्यूब पे नहीं पढ़ा जा रहा, तो आप हमारे कोर्स जो कि एक नॉमिनल प्राइस रहता है थ्री डबल नाइन का, आप कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके अंदर आपको सारे के सारे लगभग लगभग बहुत सारे क्वेश्चंस टेन ईयर के, लगभग लगभग बुक के क्वेश्चंस, सिस्टमेटिक प्लान और हर चीज टाइम टू टाइम पे गाइडेंस आपको मिलता रहेगा और आपको कोई परेशानी उसमें नहीं होने वाला। होपफुली आप इस बात को समझेंगे। सीबीसीएस वाले बच्चे भी देख रहे होंगे इस वीडियो को अगर, तो आप ध्यान रखिएगा कि आप में वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स गुडविल नहीं है, इसके बजाय आपके पास होल्डिंग कंपनी है और रेशो भी आपके अंदर नहीं है। मैं सीबीसीएस के लिए अलग वीडियो लेके आऊंगा, ये सिर्फ मैंने बताया आपको एनईपी के लिए। तो होपफुली आप समझ में आया होगा। जिन बच्चों को देखिए यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं, no need to buy any course. जो बच्चे बोलते हैं कि भैया हमें बहुत सारी चीजें बहुत जल्दी समझ में आ रहा है, तो वो यूट्यूब पे पढ़ लें। जिनको लगता है कि सर थोड़ा भूल जाते हैं, लेट समझ में आता है, गाइडेंस की जरूरत है, तो एप्लीकेशन पे आ सकते हैं। अब बच्चा कैसे डिसाइड करे कि मैं होशियार हूं और कैसे डिसाइड करे कि सर मुझे समझने में दिक्कत हो रही है। अगर आप चीजों को करते हो, करने के बाद अगर आप भूल जाते हो थोड़ा सा, तो ये मान के चलो कहीं ना कहीं आपको गाइडेंस की जरूरत है। अगर एक बार करने के बाद आपको याद रहता है तो no need to buy course, आप सीधा सीधा आप यूट्यूब से पढ़ सकते हो। अगर किसी गाइडेंस की भी जरूरत पड़ती है तो डेफिनेटली मैं आपके साथ हूँ। WhatsApp का नीचे नंबर गिवन है, सारे डिटेल गिवन है, वहां पे आप आस्किंग करेंगे कि सर ये थोड़ी सी इशू हो रही है तो वो बता दिया जाएगा। जिनको कोर्स लेना है DISCOUNT COUPON दे दिया जाएगा उनको। वैसे कोर्स 649 का होता है, डिस्काउंट कोर्स दे दिया जाएगा। और ये मैं हाँ इतना कर सकता हूँ, जो बच्चे उम्मीद छोड़ चुके हैं कि 10 दिन के अंदर हमारा होगा नहीं, अगले साल मैं फ्री में पढ़ाऊंगा, उसके कोई चार्जेस आपसे नहीं लिए जाएंगे। आप वहां पे जरूर ये मेंशन करवा लीजिएगा, सर अगर क्लियर नहीं हुआ तो वो खुद बता देंगे कि अगले साल जब भी कोर्स होगा आपको फ्री में कराया जाएगा, कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा, स्टार्टिंग से कराया जाएगा। बस मैं यही श्योरिटी दे सकता हूं ताकि आप पढ़ लो और आप होप मत छोड़ो कि मेरे से एग्जाम नहीं होगा, एग्जाम देना ही देना है। साथ के साथ हमारे पास और भी सब्जेक्ट्स हैं, जैसे कंपनी लॉ भी पढ़ सकते हो, बहुत अच्छे से बताया हुआ है, वो तो आप आ, तीन चार दिन में भी पढ़ के खत्म कर सकते हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उसमें भी बताए गए हैं, तो ये सब्जेक्ट्स आप इजीली कर सकते हो। तो होपफुली आपको गाइडेंस मिला होगा कि किस तरीके से कर पा रहे हो। कमेंट में भी डालना कि सर हाँ बेनिफिट मिल रहा है इस वीडियो से, और चैनल को तो सब्सक्राइब आपको करना ही करना है। आपके सब्सक्राइब से थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है और जो कि हमें आगे और पुश करता है कि और हम और बहुत अच्छे तरीके से आपको कस्टमाइज वीडियो प्रोवाइड करें। तो मिलेंगे हम थर्ड semester में भी, बहुत अच्छे मार्क्स भी आएंगे आपके। Thank you so much, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में या नेक्स्ट क्लास में।